हेलो एवरीवन, ये नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? एंड ये मैंने इस वीक के कार्ड्स निकाले हैं Divine feminines के लिए as per the guidance of divine and divine's will. तो ये तीन कार्ड्स आए हैं कि Divine फेमिनिन को अभी जो है अपने आप को हील करने के लिए क्या करना चाहिए इस वीक, किन चीज़ों पे फोकस करना चाहिए Divine फेमिनिन को। तो ट्रस्ट का कार्ड आया है। ट्रस्ट, अपनी इंट्यूशन को ट्रस्ट करें, अपने अंदर अपनी इनर वॉइस पे फेथ रखें, अपनी इंट्यूशन को ट्रस्ट करें। इंट्यूशन की आवाज़ जो होती है वही डिवाइन की आवाज़ होती है, वही भगवान की आवाज़ होती है। तो अपनी इंट्यूशन पे के ऊपर डाउट ना करें। अगर आपको इंट्यूटिवली कुछ फील हो रहा है कि आपको ये करना है या यहाँ जाना है या मतलब कुछ भी जो आपको इंट्यूटिवली फील हो रहा है कि आपको वो करना चाहिए और बार-बार फील हो रहा है कि वो आपको करना चाहिए, तो उस पर ट्रस्ट ज़रूर करें, उसको इग्नोर ना करें। उस और भगवान पे फेथ रखें। और ये बेसिकली अपनी थर्ड आई चक्रा की मेडिटेशन करें, थर्ड आई चक्रा को हील करें। एंड then forgiveness का कार्ड है। तो Divine गाइडेंस ये कहती है कि अपने हार्ट चक्रा को हील करें, फॉरगिवनेस दें दूसरों को और ख़ुद को भी फॉरगिव करें, दूसरों को भी फॉरगिव करें बिना एक। और फॉरगिवनेस बहुत मतलब इजी नहीं होती है। और मतलब ऐसा होता है कि अगर कोई आपका पास्ट का इशू है, कुछ किसने आपको हर्ट किया है या आ, तो आप उसको मतलब ऐसा एक बार फॉरगिव कर देते हैं, लेकिन एक बार फॉरगिव करने से जो है वो इशू हील नहीं होता। अगर कोई इशू डीप है तो उसको बार-बार हील करना पड़ता है, बार-बार उसको फॉरगिवनेस जो है हमें देनी होती है, तब जाके वो इशू हील होता है। तो खुद को सबसे पहले तो खुद को फॉरगिव कर, इसके लिए फॉरगिवनेस के लिए आप होपोनोपोनो की मेडिटेशन जो है कर सकते हैं।
और स्पेशली फॉरगिवनेस की अगर आप कोई कोई भी मतलब कोई भी इंटेंशन सेट करते हैं या मेडिटेशन करते हैं तो अगर आप अपना मतलब नहाते हुए करेंगे तो वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है, क्योंकि वाटर एलिमेंट जो होता है वो आपकी एनर्जी को एक वॉश करता है, क्लेंजिंग का काम करता है वाटर। तो फॉरगिवनेस दूसरों को दें बिना ये एक्सपेक्ट किए कि सामने वाला आपसे माफ़ी मांग रहा है या नहीं मांग रहा है या वो सॉरी है या नहीं, बट आप फॉरगिव करें उसको ताकि आपका आपकी खुद की क्लेंजिंग हो। देन फ्रीडम का कार्ड है। फ्रीडम फ्रीडम से यहाँ ये मतलब है कि आ, अपने आप को लिमिट ना करें, दूसरों के सामने जो है अपना रियल सेल्फ दिखाएं, अपने आप मतलब दूसरों की एक्सेप्टेंस, जैसे अपनी फैमिली फ्रेंड्स या आ, की एक्सेप्टेंस लेने के लिए अपना फॉल्स सेल्फ ना दिखाएं, दूसरों को अपना ट्रू सेल्फ दिखाएं, आ, बिना ये एक्सपेक्ट किए कि आ, कि वो आपको एक्सेप्ट करेंगे या नहीं, बट आपको अपना अपनी ऑथेंटिसिटी रखनी है, अपना अपनी ओरिजिनल सेल्फ जो है उसमें रहना है, अपनी ऑथेंटिक सेल्फ में रहना है। लेकिन इसके साथ ही ऐसा भी नहीं है कि आप दूसरों के साथ बुरा बर्ताव करें या दूसरों के साथ जो है बैड बिहेवियर करें। माइंडफुल ज़रूर रहें कि आप जिस भी तरीके से बिहेव कर रहे हैं वो आ, कौन सी एनर्जी से कनेक्टेड है, आपके हार्ट से कनेक्टेड है या आपके ईगो से कनेक्टेड है। तो जो हार्ट ईगो हमारी ईगो सेल्फ हमारी फॉल्स सेल्फ होती है और हार्ट से हम जो भी करते हैं वही हमारी ट्रू सेल्फ होती है। मतलब हार्ट एनर्जी लव एनर्जी होती है और वही हमारी ट्रू सेल्फ होती है। तो काइंड रहें दूसरों के साथ, कंपैशनेट रहें, but yes be just be yourself, be your authentic self. तो ये इस वीक की गाइडेंस थी Divine feminines के लिए। And I wish everyone happy healing and just be happy and spread happiness, love, kindness. Thank you so much for watching this video. अगर आप अगर और अगर आपको आ, मेरे चैनल पे गाइडेंस जो मिल रही है आप आप उसे रेजोनेट करते हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर ज़रूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से ये जो गाइडेंस है उन लोगों तक पहुंच सकती है जिनको शायद इनकी ज़रूरत हो। तो और आपको भी अगर आपसे भी रेजोनेट कर रही है तो इसको ज़रूर फॉलो करें। So thank you so much.